नमस्कार, पंजाब केसरी टीवी में आपका स्वागत है। और जैसे कि सबको पता है कि Sonali Phogat की मौत हो चुकी है और गोवा में उनकी मौत हुई, तो आज वहां पर आईजी गोवा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा है कि Sonali Phogat को एक पानी की बोतल में ड्रग्स दी गई और उसका कोई सीसीटीवी फुटेज भी सामने आया है, इस तरह की बातें हैं। लेकिन साथ ही आईजी गोवा ने यह भी कहा है कि Viscera Report आने के बाद मौत का खुलासा होगा कि मौत के वास्तविक कारण क्या हैं। तो आम लोगों को इन चीज़ों के बारे में शायद जानकारी नहीं हो, लेकिन जो फॉरेंसिक लैब से संबंधित अधिकारी हैं उनको इस बारे में जानकारी होती है। तो हमारे साथ जो फॉरेंसिक एक्सपर्ट हैं डॉक्टर सरोज दहिया, जो हर रोज़ इसी तरह के केसों को सुलझाने का काम करती हैं, वो हमारे साथ हैं। एज ए एक्सपर्ट उनसे व्यू लेते हैं कि वास्तव में इस तरह के केसों में जांच किस कदर होती है और किस तरीके से मौत के वास्तविक कारणों का खुलासा हो पाता है। मैडम, आपका स्वागत है। और जिस तरीके से ये कहा जा रहा है कि जो Sonali Phogat हैं उनको एक बोतल में ड्रग्स दिया गया है और ड्रग्स की वजह से ही शायद उनकी मौत हुई है, लेकिन Viscera Report का भी बार बार जिक्र आ रहा है। तो एज ए एक्सपर्ट हम जानना चाहेंगे, क्योंकि आप ऐसे केस को कई बार डील करते हैं, तो इस तरह के केस में क्या होता है?
सबसे पहले स्पॉट विजिट जैसे हम करते हैं तो स्पॉट विजिट पे ये बहुत ज़रूरी है कि स्पॉट विजिट से क्या एविडेंसेस कलेक्ट हुए हैं। सिर्फ एक पानी की बोतल रखी हुई है या कोई कोल्ड ड्रिंक की बोतल रखी हुई है, उसके बिहाफ पे हम किसी भी स्टेटमेंट को नहीं दे सकते, क्योंकि उसका पहले केमिकल एनालिसिस होता है, लेबोरेटरी में एग्जामिनेशन किया जाता है, उसके बाद ही आप किसी तह पे पहुंचते हो। सिर्फ सुपरफिशियली देख के आप किसी भी चीज़ को, मुझे नहीं लगता एज ए एक्सपर्ट कि हम कोई भी व्यू उसमें दे सकते हैं। लेकिन चीज़ें ये भी हैं कि स्पॉट एग्जामिनेशन में जो जो चीज़ें एविडेंसेस हम वहाँ से कलेक्ट करते हैं उनके बिहाफ पे ही फर्दर पूरा केस डिपेंड करता है।
तो जो ड्रग्स जैसे मामले होते हैं उसमें आप लोगों को क्या-क्या कलेक्ट करना पड़ता है वहाँ से?
जैसे ड्रग्स वाले डिपेंड करता है कि ड्रग्स किस टाइप का है, तो वहाँ पर जो भी सर्कमस्टांशियल एविडेंसेस होते हैं, जैसे आप फ्यूमिगेशन करना है तो किस तरह से जो, जो भी स्टूडेंट है या जो भी जिसने एडिक्शन जो किया है, भाई कोई सिरिंज पॉसिबल है वहाँ पर, या कोई इस तरह का और कोई भी इस तरह का कोई आपको केमिकल कोई इस तरह से मिला है, कोई बोटल्स मिली है, कोई सिरिंज अवेलेबल है, या कोई इस तरह का जो एक एल्युमिनियम फॉइल टाइप पेपर होता है, कई बार उस पर लेते हैं लोग, तो उस तरह के एविडेंसेस ऑन द स्पॉट अगर मिलते हैं तो वो सारे के सारे हम कनेक्ट करके फिर इस उस पर पहुंचते हैं कि भाई क्या क्या हो सकता है। लेकिन फाइनल अथॉरिटी जो है, फाइनल एग्जामिनेशन लैब के एग्जामिनेशन के बाद ही पता चलता है कि ड्रग्स क्या है।
तो ऐसी ड्रग्स होती हैं जो पानी में मिलाकर या कोल्ड ड्रिंक्स में मिलाकर ली जा सकती हैं या दी जा सकती हैं?
बहुत सारी हमारे यहाँ पर मैनी ड्रग्स हैं जिनको कि हम कोल्ड ड्रिंक में या वाटर में मिला के दे सकते हैं, वो बहुत सारी हैं। एक लार्ज सिस्टम है उसका कि हम इस तरह की अवेलेबिलिटी है।
ड्रग्स जो है वो मौत का कारण किस हद तक बन सकती हैं?
ड्रग्स जो है मौत का कारण मैक्सिमम तो ओवरडोज से ही होता है कि हमारी बॉडी की एक कैपेसिटी होती है कि भाई बॉडी किस चीज़ को कितना इनहेल कर सकती है हमारी बॉडी, और ये भी डिपेंड करता है बॉडी टू बॉडी भी डिफर करता है। एक बंदा ऑलरेडी बहुत ज़्यादा एडिक्शन है तो उसको इतना ज़्यादा इफेक्ट जल्दी से नहीं होता, लेकिन जो बंदा फर्स्ट टाइम सेकेंड टाइम है तो हो सकता है उसकी बॉडी एकदम ज़्यादा नेगेटिव इफेक्ट करे। लेकिन क्वांटिटी पे डिपेंड करता है कि क्वांटिटी कितनी ली है। तो मैक्सिमम जो डेथ है वो ओवरडोज के कारण ली है कि हमारी बॉडी उस डोज को एडजस्ट नहीं कर पाती है, तो उस वजह से डेथ हो जाती है।
अगर किसी को ज़बरदस्ती दी जाए तो क्या उसमें जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आती है तो क्या शुरुआती जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट होती है क्या उसमें ऐसा पता चल जाता है कि इसको ज़बरदस्ती कंज्यूम कराया गया है?
देखिए, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में हम ये नहीं कह सकते कि, लेकिन हाँ बॉडी के ऊपर कोई स्ट्रगल मार्क्स, कोई माउथ पे मार्क्स हों, कोई, क्योंकि अगर ज़बरदस्ती करेंगे तो कहीं ना कहीं कोई मार्क्स ज़रूर होंगे। भाई आप ज़बरदस्ती माउथ पे आपको ज़बरदस्ती कर रहा है तो माउथ पे कोई इंजरी अवेलेबल होगी, कोई हाथ वगैरह पे आपके इंजरी अवेलेबल होगी, तो उन चीज़ों से पोस्टमार्टम में ये हो सकता है कि भाई उसकी बॉडी पे कोई एक्सटर्नल इंजरी है या नहीं। माउथ के साथ आप ज़बरदस्ती करोगे उसके लिप्स कटे हुए होंगे या माउथ पे कोई और पंच मारा हुआ है, या इस तरह की जो इंजरीज़ है उनसे हम ये थोड़ा बहुत आइडिया लगा सकते हैं कि इसके साथ स्ट्रगल हुआ है और मे भी हो सकता है कि कोई ज़बरदस्ती हुई हो।
मतलब हम ये कह सकते हैं कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट पे साफ तौर पर ये नहीं कहा जा सकता कि ये ज़बरदस्ती हुई है या ये मर्डर है।
नहीं, ये बिल्कुल क्लियर नहीं हम इस बात पे भी कह सकते, क्योंकि कई बार हमने देखा है कि चोट मैंने ओवर ड्रग्स ले कर लिया है किसी ने, वो गिर गया है, उसको कोई कॉर्नर लग गया है, कोई टेबल का ही कॉर्नर लग गया है, कोई और चेयर का कॉर्नर लग गया है या फर्श पे गिर गया है, तो चोट तो उसके भी उससे आ सकती है। तो हम बहुत एग्जैक्ट चीज़ें नहीं कह सकते, लेकिन सरकमस्टांशियल और बॉडी की एग्जामिनेशन से एक व्यू ज़रूर बना लेते हैं कि भी इसके साथ क्या हुआ होगा या क्या किस तरह से हुआ होगा।
लेकिन एक बात और है, एक विसरा भी एक महत्वपूर्ण किसी जांच में वो उसका बहुत विसरा की वजह से उसके जो कारण हैं वो सामने आ जाते हैं। तो हम ये जानना चाहेंगे कि वास्तव में विसरा होता क्या है?
विसरा में हम बॉडी के बहुत सारे ऑर्गन्स हैं जो डॉक्टर है, जैसे स्टमक है, स्टमक के अंदर जो कंटेंट्स है वो लेता है, किडनीज़ है, किडनी के अंदर जो जो कंटेंट है वो लेता है, लीवर है, लीवर के कंटेंट लेता है। यानी इस तरह से हमारी बॉडी के अलग अलग पार्ट से डॉक्टर जो है कंटेंट्स लेता है। इंटेस्टाइन है, स्मॉल इंटेस्टाइन है, लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट भी लेता है, कंटेंट्स भी लेता है। और उसके अंदर क्योंकि कोई भी ड्रग्स है या कोई भी मेडिसिन अगर ली है तो वो उसमें डिजोलेबल फॉर्म में चली जाती है, हमारे बॉडी पार्ट्स में चली जाती है। तो ये सारी चीज़ें जो एक कंटेंट है, भाई स्टमक का पार्ट है, इंटेस्टाइन का पार्ट है, लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट है, स्प्लीन का पार्ट है, हमारे किडनीज़ का पार्ट है, लंग्स के पार्ट्स है, ये सारे कोलैबोरेशन करके ही विसरा कहते हैं इसको। और इसको जब हम एग्जामिनेशन करते हैं इन सारी चीज़ों को, तो उसमें ये आ जाता है कि भाई इसमें ड्रग्स है या क्या है, किस तरह की क्या मेडिसिन है, कोई ड्रग्स है, अल्कोहल कितनी क्वांटिटी में है, इवन कि ये भी हम लोग कर सकते हैं उसमें। तो इस तरह से जो है उसमें ये वेरीफाई हो जाता है कि भाई क्या ड्रग्स है, क्या मेडिसिन है, सल्फास है या किस तरह का कोई केमिकल यूज़ हुआ है, ये Viscera Report से कंफर्म हो जाता है।
तो विसरा जो है, क्या विसरा की जांच के लिए स्पेशल लैब होती हैं अलग अलग जगह पे?
जी, ये हमारे यहाँ पर पूरे इंडिया में पूरी स्टेट लेवल पे लेवल पे लेबोरेटरीज़ बनी हुई है, फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरीज़ पंजाब में अलग है, चंडीगढ़ में अलग है, हिमाचल में है, हरियाणा में भी है, यानी पूरी स्टेट लेवल पे अलग, सेंटर की लेबोरेटरीज़ अलग होती हैं, स्टेट की लेबोरेटरीज़ अलग होती हैं। तो ये स्पेशल लेबोरेटरीज़ होती हैं, उन्हीं में ये एग्जामिनेशन होता है।
तो Viscera Report की जांच में अगर हम ड्रग्स की बात करें तो क्या स्पेसिफिक ऐसी कौन सी चीज़ ली जाती है जिसमें ड्रग्स के बारे में जानकारी मिल सके?
वो अलग अलग पैरामीटर होते हैं। तो वो जैसे विस, वि, हम विसरा को डिटेक्ट करते हैं तो उसमें अलग अलग तरह के टेस्ट लगाए जाते हैं, वो डिफरेंट टेस्ट हैं, उनके बिहाफ पे एल्युमिनियम फॉस्फाइड के लिए यानी सल्फास के लिए अलग टेस्ट लगाया जाता है, अलग अलग जो ड्रग्स हमारी हैं उनके लिए अलग अलग टेस्ट लगाए जाते हैं। तो वो सारे टेस्ट लगा के कोलाब्रेशन करके फिर ही एक साइंटिस्ट रिपोर्ट सबमिट करता है।
तो Viscera Report से क्या मौत के कारणों का सही खुलासा हो जाता है?
रिपोर्ट का मौत का कारण का तो मैं नहीं कह सकूंगी कि मौत के कारण का खुलासा हो जाता है, क्योंकि वो इन्वेस्टिगेटिंग का पार्ट है कि भाई कैसे क्या हुआ होगा। लेकिन Viscera Report में हम ये खुलासा ज़रूर एक हज़ार एक परसेंट हो जाता है कि भाई इस बंदे ने क्या लिया हुआ है, इसकी बॉडी में क्या है, किस तरह का पॉइजन है, किस तरह की ड्रग्स है, ये हम Viscera Report में केमिकल एनालिसिस करके ये बता सकते हैं। लेकिन कारणों का खुलासा तो इन्वेस्टिगेटिंग पार्ट होता है कि वहाँ क्या सर्कमस्टांसेस थे, उसके साथ कोई था या नहीं था। Viscera Report से आप ये नहीं कह सकते कि भाई हत्या है या आत्महत्या है, ये हम जस्टिफाई नहीं कर सकते। जस्ट Viscera Report हमारी केमिकल एनालिसिस रिपोर्ट होती है, उसमें सिर्फ हम ये जस्टिफाई करते हैं कि भाई इस आदमी की बॉडी में क्या है, कौन सी ड्रग्स है, कौन सा केमिकल है, अब उसने ज़बरदस्ती लिया है या किसी ने दिया है या अपने आप लिया है, ये इन्वेस्टिगेटिंग का पार्ट है।
तो आ, कितनी देर में रिपोर्ट आ जाती है? अगर मान लो विसरा भेजा जाता है तो कितने दिन में रिपोर्ट बनकर तैयार हो?
देखिए, रिपोर्ट हमारे, जैसे मैं हरियाणा की बात करती हूँ तो यहाँ बहुत ज़्यादा पेंडेंसी है, क्योंकि हमारे यहाँ केसेस की जो स्ट्रेंथ है वो बहुत ज़्यादा है, साइंटिफिक स्टाफ बहुत कम है। तो हमारे यहाँ जो चलता है केस का सिस्टम चलता है वो अकॉर्डिंग टू नीड चलता है कि कोर्ट में किसकी अवेलेबिलिटी ज़्यादा है या जो एसपी ऑफिस, कोई भी एसपी है तो वो स्पेशल डीओ लेटर्स लिखते हैं, क्योंकि वैसे तो पेंडेंसी बहुत ज़्यादा है। लेकिन अगर हम मैं एक जनरल Viscera Report की बात करती हूँ तो सल्फास का केस है, एल्युमिनियम फास्फाइड का है, तो अगर उसकी अर्जेंसी होती है तो वो दो तीन घंटे में रिपोर्ट सबमिट हो जाती है।
ड्रग्स वाले केसेस में उसमें कई सारे पैरामीटर लगते हैं, तो उसमें तीन से चार दिन का टाइम लगता है। और फिर बहुत सारी चीज़ें हैं, क्योंकि ये सारी मशीनों पे होता है ये सारा काम, हमें इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत होती है। तो अगर इंस्ट्रूमेंट की अवेलेबिलिटी ठीक है, हमारे पास फैसिलिटी सारी ठीक है, तो जो ड्रग्स का एग्जामिनेशन है वो तीन चार दिन में रिपोर्ट आ जाती है।
मतलब कुल मिलाकर कहा जाए कोई भी घटना होती है तो उस घटना में पोस्टमार्टम रिपोर्ट, Viscera Report और स्पॉट पे जो चीज़ें मिलती हैं वो सारी चीज़ें तय करती हैं कि वास्तव में क्या हुआ।
जी, ये ये सारी चीज़ें किसी भी केस को, किसी भी क्राइम को सॉल्व करने के लिए प्राइमा फेसिया में सबसे पहले स्पॉट एग्जामिनेशन है। स्पॉट पे क्या किस तरह का सराउंडिंग रहा है, वहाँ पर कितना क्या स्ट्रगलिंग हुई है, कोई वहाँ पर किस तरह के सरकमस्टांसेस रहे हैं, रूम में कौन-कौन अवेलेबिलिटी था, वहाँ पर जो हमें केमिकल कुछ मिलता है वो चीज़ें, फिर पोस्टमार्टम, क्योंकि पोस्टमार्टम में भी इंजरीज, एक्सटर्नल इंजरी है, इंटरनल इंजरी है, वो इंजरी गिरने से आई हुई है या किसी ने किसी दूसरे बंदे ने हर्ट किया है, तो ये चीज़ें और उसके बाद केमिकल एनालिसिस, इन सारी चीज़ों से मिलके ही हम किसी केस की तह तक पहुंच सकते हैं।
तो एक लोगों के मन में संशय ये होता है कि रिपोर्ट बदल दी जाती है, क्या ऐसा संभव है?
आ, मैं एज ए साइंटिस्ट ऐसा संभव नहीं है कि हम किसी भी, क्योंकि साइंटिस्ट के पास जो भी विसरा जाता है, हमें पर्सनलाइज कुछ भी नहीं होता है कि पर्सनल हमें किसी को पर्सनलाइज कुछ करना है। तो मैं ये बिल्कुल नहीं कहूँगी कि किसी भी मेरी नॉलेज में कोई ऐसा केस है कि किसी की रिपोर्ट बदली गई है आज तक।
तो डॉक्टर सरोज दहिया जो हर रोज़ इस तरह के केस को सॉल्व करती है, उनके द्वारा जो तथ्य इकट्ठे किए जाते हैं वो किसी भी केस को सॉल्व करने में बहुत महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। Sonali Phogat की अगर बात की जाए तो ये कहा जा रहा है कि उनका ड्रग्स उनको दिया गया और जो, उनकी Viscera Report आने के बाद सारे मामले का खुलासा होगा। तो एज ए एफएसएल एक्सपर्ट हमने उनसे बात की तो उनका यही कहना है कि मौके पर जो सबूत मिलते हैं, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में जो आता है और Viscera Report की जांच में जो मिलता है, उसके बाद ही पुलिस किसी नतीजे पर पहुंचती है और उसी के बाद किसी केस का खुलासा होता है। रोहतक से मैं दीपक भारद्वाज, पंजाब केसरी टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।